श्री राम चरणानुरागी Acharya Raj Mishra जी से धर्म, संस्कृति और एस्ट्रोलॉजी से संबंधित जानकारी के लिए हमारे YouTube channel Manas jyotish gyan को अभी Subscribe करें और बेल के बटन को क्लिक करें।
जय श्री राम। बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Manas jyotish gyan में। मैं हूं आपके साथ Acharya Raj Mishra और लेकर के हाजिर हूं एक नया कार्यक्रम। हमेशा मेरा प्रयास रहता है नई नई जानकारी आप तक पहुंचाई जाए। चैनल को Subscribe करें और उसके साथ लोगों को भी शेयर कराएं, लोगों को भी Subscribe कराएं ताकि नई नई जानकारियां आप हम आप सभी तक पहुंचाएं। और कोई भी जानकारी अगर रह जाती है तो संस्थान का नंबर आपके सामने है, आप हमारे पारिवारिक सदस्य की तरह हैं, कभी भी कॉल करें, कोई भी जानकारी आपको प्राप्त करनी है हम निश्चित रूप से आपको जानकारी प्रदान करेंगे। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर बात करने जा रहे हैं। बहुत कम ऐसी परिस्थिति होती है जब हमें अच्छे मौके प्राप्त हो पाते हैं। कुछ लोग उन मौके को सही तरीके से पकड़ ले जाते हैं और जीवन में बहुत अच्छी उपलब्धि प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन कुछ लोगों के साथ ऐसा होता है कि अक्सर वो लोग मौके का सही इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं और मौके का सही इस्तेमाल ना कर पाने के कारण जीवन में असफलता का ही सामना करते हैं और हमेशा परेशान रहते हैं कि मौके तो परमात्मा ने बहुत दिए, लेकिन शायद मैं मौके का सही इस्तेमाल नहीं कर पाया, जिस कारण से आज जीवन में असफल हूँ। बहुत सारे लोग संस्थान में भी ऐसा कॉल करके बताते हैं कि आचार्य जी मौके मिले, लेकिन पता नहीं क्यों मैं मौके का सही इस्तेमाल नहीं कर पाया। मैं अच्छी पोजीशन पर हूँ, मेरे अच्छे लोगों से संपर्क हैं, लेकिन फिर भी मैं मौके का सही इस्तेमाल ना कर पाने के कारण जीवन में आगे नहीं बढ़ पाया। क्या ऐसी परिस्थितियां होती है जिसके कारण ऐसी कंडीशनों का हमें जीवन में सामना करना पड़ता है? आज इसी विषय पर हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले महत्वपूर्ण विषय होता है जन्म कुंडली के पंचम भाव को देखना। यदि जन्म कुंडली के पंचम भाव, पंचम भाव जन्म कुंडली का हमारा मस्तिष्क है, लग्न हमारा शरीर है। Jyotish शास्त्र भी कहता है लग्न देहस्य विज्ञानम होराया संपदाधिकम। लग्न शरीर है पूरी तरह से, लेकिन पंचम भाव मस्तिष्क है। यदि पंचम भाव के स्वामी की परिस्थिति जन्म कुंडली में खराब होती है, पंचम भाव का स्वामी 6, 8, 12 भाव में बैठा होता है, तो ऐसी परिस्थिति के अंतर्गत हम लोग मौके का सही इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। पंचम भाव में पापग्रह जाकर के विराजमान होते हैं, शनि विराजमान हो, राहु विराजमान हो, केतु विराजमान हो, पापग्रह जाकर के विराजमान हो जाए या पंचम भाव का स्वामी पीड़ित हो जाए, तो ऐसी परिस्थिति में हम लोग मौके का सही इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। ऐसी कंडीशन में आपको नियमित रूप से गायत्री मंत्र का जप जरूर करना चाहिए। गायत्री मंत्र के जप करने से आपको मौके को कब और कैसे इस्तेमाल करना है इस चीज़ की जानकारी आपको जरूर प्राप्त होती है। दूसरा महत्वपूर्ण विषय, अब सबको जन्म कुंडली की नॉलेज नहीं है और सभी को यह नहीं पता कि पंचम भाव कौन सा है। तो हस्तरेखा में ऐसी क्या निशान होते हैं जिसके माध्यम से हम ये जान सकते हैं कि हमारे लिए हम इस मौके का सही इस्तेमाल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे तो मेरे लिए कौन सा विशेष उपाय है। मैं आपको श्री Ram Charit Manas की एक लास्ट में चौपाई बताऊंगा जिसको प्रयोग करके निश्चित रूप से आप मौके का सही इस्तेमाल करना सीख जाएंगे। हमारी हस्तरेखा बहुत महत्वपूर्ण है और हम सभी लोग छोटी-छोटी चीजें हस्तरेखा में देखते रहते हैं। हस्तरेखा में मस्तिष्क रेखा बहुत महत्वपूर्ण है मौके का सही इस्तेमाल करने के लिए। ध्यान से देखिएगा, ये हमारी मस्तिष्क रेखा है, ये बहुत महत्वपूर्ण है मौके के सही इस्तेमाल के लिए। अगर ये मस्तिष्क रेखा जीवन रेखा से बाहर होकर निकली, यानी जीवन रेखा के साथ होकर के निकलती है, तो ऐसी परिस्थिति में हम मौके का सही इस्तेमाल जरूर कर पाते हैं, हमारी बौद्धिक क्षमता स्ट्रांग होती है और हम सही डिसीजन ले पाते हैं। लेकिन अगर हमारी मस्तिष्क रेखा द्वितीय मंगल क्षेत्र, यानी यहां से ध्यान से देखिएगा, द्वितीय मंगल क्षेत्र से होकर के निकले और जीवन रेखा को काटती हुई, द्वितीय मंगल क्षेत्र से निकले और जीवन रेखा को काटती हुई और सीधे आगे राहु क्षेत्र से होते हुए सीधे आगे निकल जाए और यहां पहुंच करके अपने मार्ग को बदल ले, बुध क्षेत्र को या तो चली जाए या फिर चंद्र क्षेत्र की तरफ चली जाए। ध्यान रखिएगा, द्वितीय मंगल क्षेत्र से निकले, जीवन रेखा को काटे, जीवन रेखा को काटकर सीधे जाए और आगे जाकर के या तो बुध क्षेत्र को चली जाए और या फिर ये रेखा नीचे चंद्र क्षेत्र को चली आए। ऐसी परिस्थिति में मानसिक दुर्बलता होती है। मानसिक दुर्बलता होने के कारण कई सारी चीजें होती हैं। एक तो बात बात में झगड़ा लड़ाई हो जाया करता है, मित्रता बहुत देर तक टिकती नहीं है और ऐसे लोगों के अंदर दूरदर्शिता की बहुत कमी पाई जाती है। ऐसे लोग स्ट्रांग डिसीजन लेने में बहुत दिक्कत महसूस करते हैं और दूरदर्शिता की कमी होने के कारण, मानसिक दुर्बलता की के कारण ऐसे जातक या जातिका सही डिसीजन नहीं ले पाते हैं, जिस कारण से जीवन में आने वाले मौकों का सही इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है, नहीं कर पाते हैं। अगर मस्तिष्क रेखा यहां से निकल करके सीधे गई हो, ध्यान रखिएगा, और यहां जाकर के इसने अपने स्थान का परिवर्तन किया हो, ये परिस्थिति विशेष रूप से हम मौके का सही इस्तेमाल कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, इन परिस्थितियों को पूरी तरह से दर्शाती है। अगर आपकी हाथ में भी ऐसी रेखा है जो यहां से निकली है, जीवन रेखा को जिसने काटा है और काट करके आगे निकली है और आगे जाकर के इसने अपने स्थान को चेंज करके बुध के क्षेत्र, बुध की तरफ अगर गई है या फिर चंद्र की तरफ आई है, तो ऐसी परिस्थिति में नियमित रूप से आपको क्या करना चाहिए, श्री Ram Charit Manas के किष्किंधा कांड का अंतिम दोहा है। ध्यान रखिएगा, किष्किंधा कांड का अंतिम दोहा, भव भेषज रघुनाथ जस सुनहि जे नर अरुनार और तिनकर सकल मनोरथ सिद्ध करें त्रिसरारी। इस दोहे का श्रद्धापूर्वक रोज पांच बार पाठ कीजिएगा। आप इस रेखा के अंदर परिवर्तन देखेंगे। जब मस्तिष्क रेखा के अंदर परिवर्तन आना शुरू होगा, आप मौके का सही इस्तेमाल करना प्रारंभ कर देंगे। फिर भी निवेदन करूंगा, यदि आप संस्थान में एक बार फोन करके अपनी हस्तरेखा को व्हाट्सएप इत्यादि करके भी पूरी जानकारी उसके माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। तो आप कॉल करें संस्थान में, अपने बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करें। और यदि कोई रत्न रुद्राक्ष इत्यादि संस्थान में प्राप्त प्राप्त करना है संस्थान से, या नए नए पूजन या विशेष रूप से वैदिक पूजा, मंत्र जप, श्री Ram Charit Manas का अखंड पाठ इत्यादि संस्थान में कराया जाता है। यदि आपको अपने परिवार के लिए कोई पूजा पाठ इत्यादि कराना है या अखंड पाठ कराना है या आपको कोई रत्न रुद्राक्ष इत्यादि धारण करना है तो आप संस्थान में कॉल करके पूरी तरह से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और धारण कर सकते हैं और अपने जीवन को परिवर्तित करके जीवन को बेहतर बना सकते हैं। आज के कार्यक्रम के लिए बस इतना ही। फिर एक नए कार्यक्रम में आपके सामने हाजिर होऊंगा एक नए विषय के साथ। तब तक चैनल को देखते रहिए और अनेक कार्यक्रम हैं चैनल पर, आप इसको ध्यान से देखिए और अपने जीवन को बेहतर बनाइए। जय श्री राम।